प्यारे बच्चों, आज मैंने क्लास फाइव हिंदी बिशन की दिलेरी नामकपाट से आपके लिए एक कुछ तयार की है बच्चों, इस क्विज में या कारपत्रक में दिये गए सभी प्रिशन बहु बिकल्पी हैं आप सही बिकल्प का चैन कर दिये गए इस्थान पर सही उत्तर लिखें तो आई बच्चों, स्टार्ट करते हैं बच्चों, इन चारों किसे जो भी एंसर सही है उसका चैन कर नीचे दिये के स्थान पर लिखें सिगेंड, करनल दत्ता के फार्म हाउस से लगा बात था आप सही उत्तर का चैन करें और दिये गए स्थान पर उत्तर लिखें किसकी फसल तयार खड़ी थी आप सही उत्तर का चैन कर दिये गए स्थान पर लिखें 5. खेतों में दाना चुगने कौन आते थे? 6. करनल दत्ता के घर कितने सिकारी आए? 7. करनल साहप का कुट्ता कौन सी नसल का था? 8. जर्मन सेफर्ड, बी अलसेशियन, सी पामेरियन, डी बॉक्सर, इस्टुडेंट्स जो उत्तर सही है उसके उत्तुरंद चैन करें और दिये गए स्थान पर लिखें और समय का ध्यान रखते होए आगे बढ़ें 8. बिशन ने तीतर को किसमें छिपाकर रख दिया? A. टोकरी में, B. संदूक में, C. टंकी में, D. घर में आप सही उत्तर का चैन करें और लिखें 9. तीतर को क्या हुआ था? A. सिर में घाव था B. मर गया था C. चोट लगी थी D. एक पंक तूट गया था वचो इन चारों में से जो सही उत्तर है उसको आप लिखें 10. कर्नल दत्ता के नौकर का क्या नाम था? A. रमेशचंद्र B. गुराबचंद C. भूपचंद D. सिवचंद इन चारों में से जो सही उत्तर है उसको चैन करें और आगे बढ़ें 11. सेबों के बाग में किसका छिड़का हो रहा था? A. पानी का B. यूरिया का C. दूद का D. कीट ना सक दवाओं का बच्चों सेब के बाग में जिस चीज का छिड़का हो रहा था? उस आपसन का चैन करें और दिये के स्थान पर उत्तर को लिखें 12. गोली किसने चलाई थी? A. कर्नल दत्ता ने B. सिकारी ने C. विशन ने D. गुलाब चंद्र ने इन चारों में से जिसने भी गोली चलाई थी? उसका चैन कर नीचे दिये गए इस्थान पर उत्तर लिखें 13. बिशन दोड़ कर किसका बक्सा लाया? A. टूल बाक्स B. कपड़े का C. दवाओं का D. कीट ना सकका आप सही उत्तर का चैन करें और नीचे लिखें 14. आस्मान में गोल गोल चक्कर कौन काटने लगे? A. पच्छी B. सेर C. तितली D. सिकारी इन चारों में से जो सही उत्तर है उसका चैन कर नीचे दिये गए इस्थान पर लिखें और आगे बढ़ें 15. बहु एक कटोरी में क्याल आई? A. पानी B. सरवत C. खीर D. डल्या तो बच्छो कहानी के अधार पर जो उत्तर सही है उसका चैन कर नीचे दिये गए इस्थान पर लिखें 16. लड़के रुगजा नहीं मैं गोली मार दूँगा किसने कहा? A. करनल दत्ता ने B. विशन ने C. सिकारी ने D. डॉक्टर ने बच्छो A. B. C. D. इनमें से जो सही है उस उत्तर कर चैन कर लिखें 17. किसने किसे सबक सिखाने की सोची? A. सिकारी ने विशन को B. विशन ने सिकारियों को C. करनल ने सिकारी को D. दवा छिड़कने वालों को इन चारों में से जो उत्तर सही है उसका चैन कर नीचे दिये गए स्थान पर लिखें और समय का ध्यान रखते हुए बच्चों आगे बढ़ें 18. सिकारियों ने आपनी जान पहचान किसे से बताई थी A. माधो सिंग से B. गुलाब चंद से C. करनल दत्ता से D. नहो कर सी जो भी उत्तर सही है इन चारों में से उसे आप तुरंद लिखें 19. दिलेरी का अर्थ है A. का अर्था B. बहादुरी C. होसियारी D. बेवकूफी इन चारों में से जो सही उत्तर है उसको आप लिखें 20. स्रीडी नुमा खेत कहां मिलते हैं A. पहाडों पर B. मैदानों में C. नदियों में D. पठारों में इन चारों में से जो सही उत्तर है उसका चैन कर नीचे दिये गए स्थान पर आप लिखें बच्चो आपने सभी 20 questions पूरे कर लिए होंगे आपकी सुब्दा के लिए आगे इसके इंसर दिये गए हैं उनसे आप मिलान कर लें और देखें कि आपको 20 में से कितने मार्स मिलें A 1 का B 2 का C 3 का A 4 का C 5 का C 6 का B 7 का B 8 का A 9 का D 10 का B 11 का D 12 का B 13 का C 14 का A 15 का D 16 का C 17 का B 19 का A 18 का A 19 का B और 20 का A You have successfully completed your quiz students either a more or grade 18 to 20 जिन छात्रों ने पाया excellent 15 to 17 very good 12 to 14 good बिला 12 फेयर 3 attempt quiz students जिन छात्रोंने 12 से नीचे नमबर पाएं हैं वे एक क्विश्ट को दुबारा करें बच्चों ये वीडियो आपको कैसी लगी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब अवस करें आज इतना ही आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद